इमरान के मंत्री का दावा, KartarpurCorridor का उद्घाटन जनरल बाजवा के दिमाग की उपज थी। पाकिस्तान के एक मंत्री ने दावा किया है कि ऐतिहासिक KartarpurCorridor का उद्घाटन सेना प्रमुख जनरल कमर JavedBajwa के दिमाग की उपज था। पाकिस्तान के इस मंत्री के बयान से भारत को कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन इतना जरूर है कि पाकिस्तानी मंत्री के इस बयान ने पाक सरकार के उस दावे की पोल खोलकर रख दी है जिसमें कहा गया था कि KartarpurCorridor प्रधानमंत्री imrankhan की पहल की वजह से खोला गया था। तो इमरान के मंत्री का तो KartarpurCorridor का उद्घाटन जनरल बाजवा के दिमाग की उपज था। ये एक और पाकिस्तान की पोल KartarpurCorridor को लेकर खुली है। तो पाकिस्तान की फिर कमर बाजवा को लेकर ये पोल खुली है कि इमरान के मंत्री ने अजब दावा ठोका है कि KartarpurCorridor का उद्घाटन जनरल बाजवा के दिमाग की उपज थी। तो जिस तरह से KartarpurCorridor को लेकर दोनों देशों के बीच सामंजस्य बैठा और इसको बनाया गया, सिख श्रद्धालु के लिए एक बड़ी कामयाबी, एक बड़ी उपलब्धि इसको माना जा रहा था। और अब ऐसे में एक बार फिर से इमरान के मंत्री ने अजब दावा ठोका है। उन्होंने कहा है कि जनरल बाजवा के दिमाग की उपज थी KartarpurCorridor का उद्घाटन। तो KartarpurCorridor को लेकर पाकिस्तान ने, पाकिस्तान की एक बार फिर से पोल खुलती हुई नजर आ रही है और अजब दावा जो है वो यहाँ पर ठोका है इमरान के मंत्री की तरफ से। KartarpurCorridor का उद्घाटन जनरल बाजवा के दिमाग की उपज थी। तो कॉरिडोर प्रधानमंत्री imrankhan की पहल की वजह से खोला गया था। तो कहीं ना कहीं श्रेय और क्रेडिट लेने की होड़ जो है वो यहाँ पर देखी जा रही है। तो एक बड़ी उपलब्धि सिख श्रद्धालुओं के लिए मानी जा रही थी। अब तक KartarpurCorridor का जो दर्शन था वो दूरबीन के जरिए किया जाता रहा, लेकिन अब इस कॉरिडोर से बनने से जो है नजदीक से सिख श्रद्धालु दर्शन कर पाएंगे। लेकिन अब KartarpurCorridor को लेकर अजब दावा जो है वो पाक मंत्री की तरफ से ठोका गया है कि जनरल बाजवा के दिमाग की उपज थी KartarpurCorridor का उद्घाटन और imrankhan की पहल से ये KartarpurCorridor खोला गया था।